ये देखिए super crispy restaurant style dosa recipe, जिसके लिए आपको रेडीमेड डोसा बैटर की भी ज़रूरत नहीं होगी, ना घर में चावल दाल भिगोकर पीसने की ज़रूरत, बहुत ही आसान रेसिपी है।
Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, Poonam स्वागत करती हूँ आपका cooking passion by Poonam Sahu में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक न्यू रेसिपी लेकर आ गई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। अगर मेरे चैनल को फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी रेसिपी आप इंजॉय कैसे करोगे? और इस डोसा बैटर को बनाने के लिए मैंने ये एक कटोरी गेहूँ का आटा छान कर लिया, जो हर किसी के किचन में अवेलेबल होता है। और सेम कटोरी से वन फोर्थ कटोरी मैंने ये सूजी ली, मोटी वाली बारीक वाली कोई भी ले सकते हैं। और वन टेबल स्पून ये बेसन छान कर लिया और मैंने ये फ्रेश दही लिया है। और सांभर भी आपको बनाना बताऊंगी, तो मैंने उसके इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। ये मैंने हाफ छोटी लौकी को कट करके लिया है, हाफ लिया है। और मैंने ये छोटे साइज़ के कद्दू का भी ऊपर का छिलका हटाकर इसे कट करके ले लिया है मीडियम साइज़ में। और मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज भी जैसे ऑनियन पकौड़े बनाते हैं वैसे ही कट करके लिया। और ये मैंने रेडीमेड सांभर मसाला लिया है। थोड़ा सा मैंने ये गुड़ लिया है और थोड़े से करी लीव लिए हैं, इनको स्किप नहीं करना, ये ज़रूर डालने हैं। और दो सूखी लाल मिर्च ली है, थोड़ी से मेथी दाना, और मैंने तीन से चार हरी मिर्च को भी कट करके लिया। ये मैंने वन टेबल स्पून जितना चीनी ली है और हल्दी पाउडर लिया है और थोड़ा सा जीरा लिया है मैंने ये। और वन टीस्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून तीखी लाल मिर्च ली है, इससे बहुत ही लाइट तीखापन आता है। और थोड़ा सा हींग, थोड़े से राई के दाने, और मैंने रेगुलर सॉल्ट लिया है। इनसे हम सांभर बनाएंगे। और मैंने ये इमली को गर्म पानी में भिगोकर पल्प इसका निकाल लिया है छान कर, इसका यूज़ करने करेंगे हम सांभर में। और देखिए मैंने तुहर दाल को आधा घंटा भिगोने के बाद इसे मैंने कुकर में डालकर थोड़ी सी हल्दी और मैंने थोड़ा सा सॉल्ट भी डालकर इसको कुक कर लिया है। देखा आपने पूरा इसे अभी मैंने अच्छे से मिक्स होने तक कुक नहीं किया है, इससे हम सांभर में यूज़ करेंगे। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स होने तक कुक नहीं किया क्योंकि अभी हम इसे बाद में भी कुक करेंगे। और चलिए सबसे पहले हम प्रीमिक्स बनाना आपको बताते हैं। ग्राइंडिंग जार में आटा, सूजी और बेसन को ऐड कर दिया है। इस प्रीमिक्स को बनाकर आप एयर टाइट डिब्बे में भरकर रख सकते हैं। जब भी आपको डोसा बनाना हो आप बना सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। और आपको कोई फर्मेंटेशन की ज़रूरत नहीं है, ना मार्केट वाले रेडीमेड डोसा बैटर की ज़रूरत है, ना घर में दाल चावल भिगोने के पीसने की घंटों का झंझट नहीं है। बहुत ही आसान है, बट आपको इतना टेस्टी लगेगा और इतना क्रिस्पी बनेगा आपका डोसा। देखिए बन गया ना प्रीमिक्स, एकदम अच्छा सा तैयार हो गया। अब इसे आप स्टोर कर सकते हैं। और ये मैंने थोड़ी सी चीनी ली है, इसे भी डालकर हम इसमें पीस लेंगे। बट आप इसे जब प्रीमिक्स को आपको स्टोर करना हो तो डालकर नहीं रखें, जब भी आप प्रिपेयर करने के टाइम पर इसे डालकर मिक्स कर सकते हैं, या आप पिसे हुए शुगर पाउडर को डाल लें जब आप बनाना चाहें। बट मैं इसका पूरा बैटर का यूज़ करूँगी अभी।
और मैंने ये फ्रेश दही लिया है तो मैंने हाफ़ कटोरी जितना भर के डाला है। अगर आपका दही खट्टा हो तो इसकी क्वान्टिटी को थोड़ा सा आप कम कर सकते हैं। और इसे भी डालकर हम आपको इंस्टेंट तरीका बताएँगे। ग्राइंडिंग जार में ही हम इसे मिक्स कर लेंगे, क्योंकि थोड़ा सा अगर आप ग्राइंडिंग जार में ना करें तो इसे बाहर आप चार से पाँच मिनट हैंड बीटर से या इलेक्ट्रिक बीटर से इसे आप फेंट लें, क्योंकि हमें इसमें चाहिए कि थोड़ा जिसे फर्मेंटेशन ऐसे करते हैं, अगर हम चावल से बनाते हैं, सोक करके चावल दाल से तो इसे भी हम थोड़ा सा फर्मेंटेशन पोजीशन इसे बीट करके करेंगे, क्योंकि इसमें एयर आ जाएगा, थोड़ा फ्लफी हो जाएगा तो बहुत अच्छा हमारा डोसा बनेगा। तो बट मैं आपको इंस्टेंट तरीका बता रही हूँ, क्योंकि आजकल सभी को जल्दबाजी होती है तो आप इसे ग्राइंडिंग जार में ही मिक्स कर लें। अभी मैं आपको दिखाऊँगी इसकी कंसिस्टेंसी कि कैसे ये फ्लफी हो जाता है, एयर आ जाता है। ये देखिए आपको लग रहा ना, जैसे इसे मैंने बीट किया हो या फर्मेंटेशन के लिए रखा हो तो ये देखिए आपको ऐसे बबल्स दिख रहे हैं ना इसमें। तो बस है ना कितना इजी प्रोसेस, आपको बाहर घंटों बीट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे विस्कर से या हैंड बीटर से या इलेक्ट्रिक बीटर से इसे बीट करेंगे तो उसमें बहुत प्रोसेस लगता है। और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना, सेमी रखना है। और चलिए इसे हम आधा घंटे के लिए रेस्ट देंगे। और चलिए इतनी हम सांभर बना लेते हैं। मैंने इसमें ऑयल डाला, जो भी ऑयल आप डालना चाहें डाल सकते हैं। सबसे पहले मेथी दाना डालेंगे गर्म होते ही ऑयल के। गैस का फ्लेम हाई मीडियम है और जो सूखी लाल मिर्च थी उसको डाल दिया है। और हाफ राई को डाल दूँगी, हाफ अभी हम आलू मसाला बनाएँगे तो उसमें यूज़ करेंगे। और थोड़ी सी हींग डाल देंगे, हींग ज़रूर डालें आप, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छी होती है और फ्लेवर भी अच्छा सा आता है। और करी लीव ये भी आप नहीं स्किप करें। और मैंने इसमें फिर प्याज को ऐड कर दिया है। और प्याज को हम ज़्यादा इसका कलर डार्क नहीं करेंगे, थोड़ा सा इसका क्रंची फ्लेवर ही रखेंगे जिससे इसका मीठापन बना रहे। और हरी मिर्च को भी डाल दिया है, थोड़ा सा सौते कर लेंगी। और गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है। और टमाटर भी मैंने कट करके लिए थे एक मीडियम साइज़ का, उसको डाल दिया है। और थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा सॉल्ट नहीं डाला क्योंकि मैंने दाल कुक की है उसमें भी डाला है। अगर आप दाल कुक करने में भी नमक डालें तो उसी अकॉर्डिंग डालें। और देखिए मैंने कद्दू जो कट करके लिया था उसको डाल दिया। आप इसमें सब्जी अपने मनपसंद कोई भी डाल सकते थे, बट फ्रेंड्स मेरे पास जो था मैं वो डाल रही हूँ। इसमें ड्रमस्टिक का भी यूज होता है, आप उसको भी डाल सकते हैं, बैंगन का भी यूज होता है, गाजर का भी। तो अगर आपके पास अवेलेबल हो तो ज़रूर डालें। और मैंने कश्मीरी लाल मिर्च और तीखी लाल मिर्च भी डाल दिया है। और ये हल्दी पाउडर है, इसको भी ऐड कर दूँगी। फ्रेंड्स मैंने कम क्वांटिटी में डाला क्योंकि मैंने दाल कुक की तो उसमें भी डाला है मैंने हल्दी पाउडर ऑलरेडी। और ये सांभर मसाला मैंने टू टेबल स्पून जितना लिया उसको भी डाल दूँगी।
और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर मैं आपको कुकर में बनाना बता रही हूँ, जो बहुत ही इंस्टेंट तरीके से बन जाता है। अगर आप कढ़ाई में बनाएँगे तो ये प्रोसेस बहुत लंबा हो जाता है बनाने में। तो आजकल सभी को इंस्टेंट तरीके से बनाना होता है सारी रेसिपी, तो मैं वही तरीका बता रही हूँ। और मैंने इमली का पल्प भी डाल दिया है और मैं इसमें भर के दो कटोरी पानी डालूँगी, क्योंकि सांभर बहुत ज़्यादा थिक अच्छा नहीं लगता खाने में। बट अगर अगर आप गाढ़ा लाइक करते हैं तो इसकी कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंग मेंटेन कर सकते हैं, उसी अकॉर्डिंग पानी डालें। पर मैंने दो कटोरी इसमें भर के डाला है, क्योंकि मेरी दाल में भी पानी है ऑलरेडी। और इसे हम कुक करेंगे, एक हाई फ्लेम पे विसल आने देंगे, एक लो फ्लेम पे, फिर गैस ऑफ करके कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। बट स्टूडेंट मैंने खोल दिया क्योंकि मैंने गुड़ नहीं डाला था, तो गुड़ को भी डालकर हम इसको कुक करेंगे। अब ढक्कन लगाकर इसे एक हाई फ्लेम एक लो फ्लेम पे विसल आने तक पकाकर गैस को ऑफ कर दूंगी। चलिए इतने हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। गैस ऑफ करके ठंडा होने देंगे। इतने चलिए हम आलू मसाला बना लेते हैं। मैंने ऑयल डाला, ऑयल गर्म होते ही मैंने जीरा को डाल दिया, थोड़ा सा राई डाला है और हींग और करी लीव भी डाल दूंगी थोड़े से। और मैंने सूखी लाल मिर्च को ऐसे बाइट्स में कट कर लिया था आधा इंच शेप में। और ये मैंने उड़द दाल और चना दाल ली है, इसको भी डालकर हम थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लेंगे। कच्चा आपको नहीं रखना है, नहीं खाने में टेस्ट ख़राब होगा आलू मसाला का। अच्छे से रोस्ट हो जानी चाहिए। और गैस का फ्लेम अब मैं लो कर दूंगी, जिससे दाल हमारा लो फ्लेम पे अच्छे से भुनेगी तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और मैंने हरी मिर्च को भी ऐड कर दिया, मैंने तीन कट करके ली थी। और एक बड़े साइज़ का प्याज कट किया था, उसको भी डाल दिया है। और फ्रेंड्स मैंने वेजेस भी डाल रही हूँ, इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर रही हूँ। अगर आप स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप गाजर डालना चाहते गाजर डाल सकते हैं। और मैंने एक टमाटर भी डाला है मीडियम साइज़ का कट करके। और इन सब्जियों को हम थोड़ा सा गैस का फ्लेम मैंने बढ़ा दिया है, सौते कर लूँगी। और सॉल्ट इसी स्टेज पे डाल दूँगी, जिससे सब्जियाँ हमारी सॉफ्ट हो जाएंगी। और मैं थोड़ा सा इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड किया है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप प्लेन बना सकते हैं, बट आप फाइन वाली ना डालें, उससे आलू मसाला का कलर लाल कलर का हो जाएगा तो देखने में थोड़ा और लगता है। तो आप चिली फ्लेक्स का ही यूज़ करें। और मैंने आलू डाल दिया है और थोड़ी सी मैंने हल्दी पाउडर को भी ऐड किया है, जिससे इसमें बिल्कुल जैसे मार्केट में वो आलू मसाला बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही कलर आएगा। आप पहले ही डाल लें, बट मैं भूल गई थी तो इसलिए मैंने मैंने बाद में ऐड कर दिया। और थोड़ी देर भूनने के बाद मैंने इसमें हरा धनिया भी डाल दिया और मैंने थोड़ा सा सांभर का पानी भी इसमें ऐड किया है।
आप स्किप करना चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं, थोड़ा सा प्लेन पानी भी डाल सकते हैं आलू मसाले में। और मैंने थोड़ी देर भूनने के बाद उसको हटा दिया। और ये देखिए सब्जियाँ हमारी कुक हो गई हैं, अच्छे से कुक हैं। मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए मिक्स हो रहे हैं, अच्छे से कुक हो गई हैं। तो अब इसमें हम दाल को मिक्स कर दूँगी और आपको मैं ये प्रोसेस बताऊँगी इंस्टेंट तरीका आप कैसे करें। वैसे उसे दाल को बीट किया जाता है मथनी से या किसी हैंड बीटर से, बट मैं इसी में ऐड करके इसको एक बार फिर से कवर करके विसल लगा दूँगी तो सारी चीज़ें मिक्स हो जाएँगी। क्योंकि फ्रेंड्स इतना टाइम नहीं होता किसी के पास कि पुराने प्रोसेस करेंगे तो बहुत टाइम लगता है, सभी को जल्दबाजी होती है। तो मैंने वही प्रोसेस बताया और हाई फ्लेम पे बिसल आने पे मैंने गैस ऑफ कर दी। चलिए आधा घंटा मुझे हो गया है। अब हम बेटर को डिवाइड कर लेंगे। अब बताती हूँ मैं डिवाइड क्यों कर रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अभी से हम इसमें बेकिंग सोडा को ऐड करूँगी। तो बेकिंग सोडा इसमें ज़्यादा लॉन्ग टाइम के लिए वर्क नहीं करता। जब भी अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बेटर बनाएं, अगर जैसे मेरे जितना आप बनाएं तो इसको डिवाइड करके ही बनाएं। जब आपका एक बार का बेटर ख़त्म हो जाए तो दूसरा वाला मैं भी आपको बताऊंगी क्या करना है, क्योंकि जब तक आप चार से पाँच डोसे बनाएंगे तब तक उसका फर्मेंटेशन ख़त्म हो जाता है। और मैंने सॉल्ट बाद में इसलिए ऐड किया क्योंकि किसी भी फर्मेंटेशन के लिए आप कोई चीज़ रखते हैं तो अगर आप नमक पहले डाल देते तो वो फर्मेंट फर्मेंट नहीं होने देता है, तो इसलिए बाद में ही डालें। और देखिए मैंने हाफ बेटर में तीन पिंच जितना मैंने बेकिंग सोडा डाला है, ये देखिए। और इसको मिक्स कर लूँगी। और हाफ अभी हम उसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, पहले हाफ बना लेंगे। और मैंने नॉन स्टिक तवा रखा है, अगर आप आयरन का तवा डोसा हो, वाला हो आपके पास तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है, गैस का फ्लेम अभी हाई है। और इसे अब टिश्यू से पूछ दूंगी ऑयल को। और अब इसका टेम्परेचर डाउन करूंगी पानी के छींटे डालकर। आपको इसका टेम्परेचर मेंटेन ज़रूर करना है। यही सब छोटी छोटी टिप होती हैं जब हम बनाते हैं डोसा को। लोग कहते हैं कि नहीं बनता है, चिपक जाता है या डार्क हो जाता है या शेप नहीं आता है, हमसे राउंड नहीं होता है। तो छोटी छोटी गलतियां होती हैं जो आप फोकस नहीं करते हैं। तो इसीलिए बोलती हूँ वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो पूरा वॉच करना, जिससे आप रेसिपी प्रिपेयर करें तो फ्लॉप ना हो। अगर आपको ना समझ में आए तो रेसिपी आप बार बार रिपीट करके भी समझ सकते हैं। और देखिए मैंने जितना बड़ा बनाना था दो करछी भर के डाला है, मैं मीडियम साइज़ के बनाऊंगी। और आपको ऐसे हल्के हाथों से राउंड करते हुए इसे घुमाते जाना है। ये देखिए बहुत ही ईजी प्रोसेस है, बट आप छोटी छोटी टिप आप अगर फॉलो करेंगे। और अब मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया क्योंकि हमें साइड से पहले इसे थोड़ा सा कुक करना है। फ्लेम इतना नहीं लगता है क्योंकि हमारी लोगों की गैस फ्लेम्स इतना बड़ा नहीं होती हैं। और फिर उसके बाद हम गैस को लो मीडियम कर देंगे और थोड़ा सा पहले ब्रश से ऑयल लगा दूंगी। आप बटर घी भी इस पर लगा सकते हैं अगर आप लाइक करते हैं।
और फ्रेंड्स, मैंने पहले भी अपने चैनल पर dosa recipe अपलोड की हैं, अलग अलग प्रोसेस से बनाना बताया, आप चेकआउट कर सकते हैं, प्लेलिस्ट बना हुआ है। मैं इन बटन पे लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर चेकआउट करना और जो प्रोसेस आपको अच्छा लगे बनाकर ट्राई करना। और ये देखिए, आपको दिख रहा है ना, इस पर आपको कलर दिख रहा होगा, ब्राउन कलर आने लगा दिख रहा है। तो आप इसको रोटेट भी करते रहें तवे को, जिस साइड से आपको लग रहा हो कि फ्लेम नहीं लग रहा तो आप उसको जिस साइड लग रहा हो, जिस साइड नहीं कुक हो रहा, आप उसको रोटेट कर दें। और चलिए अब इसको हम, ये देखिए कितना लुकिंग इसका ब्यूटीफुल लग रहा है, बिल्कुल रेस्टोरेंट में से जैसे बना कर देते हैं। और आप देख सकते हैं इसको, आपको दिख रहा होगा कितना क्रिस्पी। ये देखिए, आप इसमें स्टफिंग भी आलू की कर सकते हैं। और चलिए देखिए, मैंने दूसरा भी बना लिया। रियली फ्रेंड्स, इस तरह आप बना देंगे तो देखते ही लोग खाने के लिए दौड़ पड़ेंगे और आप देख कर गेसेस कर सकते हैं कितना क्रिस्पी है ये। और चलिए, जब भी आप दूसरा बनाएं तो उसे फिर से आप पोंछ लें, फिर पानी डालकर उसका टेम्परेचर मेंटेन कर लें। और बहुत हाई गर्म नहीं होना चाहिए तवा, आपका टेम्परेचर उसका मेंटेन होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। आप ऐसे हीट उस पर फील करें हाथ लगाकर तो बहुत हल्की हीट आनी चाहिए। ये देखिए, ऐसे फील कर लें तभी आप डालें बेटर। और सेंटर में डालें, जितना बड़ा बनाना चाहें उसी अकॉर्डिंग बैटर डालें। और कोई ऐसी आप करछी ले लें, उसे ऐसे राउंड राउंड ऐसे हल्के हाथों से करते हुए बना लें। ये देखिए, मैंने तीसरा भी बना लिया है। रियली बहुत ही आसान सी रेसिपी है। और फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट करें तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और इसके रोटेट करते हुए थोड़ा सा हम सेकेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स फ्लेम पूरी तरफ नहीं लगता है, कहीं पर ज़्यादा लगता है, कहीं पे कम लगता है। और अब थोड़ा सीखने के बाद आप ऑयल लगाएं, तुरंत नहीं आपको टच करना है, नहीं तो फ्रेंड्स आपके ब्रश या कलछी जिससे लगाएंगे उसमें ये चिपक जाएगा जब तक ऊपर का लेयर थोड़ा सा आपको ड्राई नहीं लगे। और ये देखिए बन गया। आपको घंटों कोई फर्मेंटेशन नहीं करना, मार्केट वाले रेडीमेड डोसा बैटर की ज़रूरत नहीं, क्योंकि फ्रेंड्स डोसा बैटर भी हर किसी को अवेलेबल नहीं हो पाता। और देखिए बन गए हैं ना कितना क्रिस्पी। और आपको तोड़ कर दिखा देती हूँ, ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला। और देखिए मैंने सर्व कर लिया है, ये देखिए। और चलिए मैंने इसके साथ आलू मसाला भी आपको बनाकर दिखाया और सांभर भी, मैंने नारियल की चटनी भी बनाई, मैंने पूरी रेसिपी प्रिपेयर की है। बट मैंने चटनी की रेसिपी इसलिए नहीं फ्रेंड्स आपके साथ शेयर की, बहुत ज़्यादा लॉन्ग वीडियो हो जाता। अगर आप सबको देखना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं ज़रूर शेयर करूँगी नारियल की चटनी भी कैसे बनाते हैं। और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक कमेंट ज़रूर करना और बनाकर ट्राई करना, तो मुझे अपना फीडबैक ज़रूर बताना। रियली फ्रेंड्स बहुत ही अमेजिंग बना था, तो ट्राई ज़रूर करना। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, घर पर बहुत ही आसानी से बन जाती है, बच्चों को बड़ों को सभी को पसंद होती है, तो ट्राई ज़रूर करना, मस्ट ट्राई रेसिपी है। I hope friends मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो like share and subscribe. Thanks for watching my video.
अगर मेरी ये वाली रेसिपी आपने नहीं देखी तो जाइए मेरे चैनल पर देखिए और मैं फिर मिलूँगी आपसे एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।